सभी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तथियों को, परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांद के रखे आपको कभी गलत अथ्या नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी, तो भी आपको बताया स्थिति खराब थी, तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना, जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता उस पूरे संगर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा, सारे तथे जनता के सामने नहीं रखे जाएगे तब तक जनता के भागिदारी सुनिश्चित करना असंबभ था इसी दे हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो ये कहूंगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने की वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे हैं हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौतें होती थी, हमने सब आपके सामने रखी, इमानदारी से रखी, अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई, कितने बेड्स हैं, कितने आईस्यू बेड्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निर्ने लिये हमें आपका पूरा सहयोग मिला दिल्ली की जनता का पूरा सहयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिल्ली एक परिवार है दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते है अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग 25,000 केस आये थे तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे है पॉजिटिविटी बहुत जादा बढ़ गई है संक्रमंदर बहुत जादा बढ़ गई है दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है डेली 25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चरमरा सकती है दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है आईस्यू बेड्स दिल्ली में लगबग खतम हो गया है आज सुबह मैं एप पे देख रहा था सौ से भी कम ICU बेड्स दिल्ले में बचे हैं ओक्सीजन की भारी कमी हो रही है कल हमने सेंटरल गॉर्वर्मेंट को भी लिखाया उनसे बाचीच चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक प्राइवेट हास्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पताल की ऑक्सीजन लगबख खतम हो गई वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए बहुत बड़ा हादसा हो सकता था इधर उधर हाथ पे रमारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से ऑक्सीजन का इंतिजाम किया दवाईयों की कमी हो रही है रेमडेसेविर दवाई की खास कर काफी कमी हो रही है ये सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताए ये सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पर चर्चा करने के लिए मैंने आपको यह परिस्थिती बताई ए तो दिल्ली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है अभी तक हमने दिली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया दिली में चौथी वेव आई है पहली वेव पिछले साल जून में आई थी जिसमें साड़े चार हजार के करीब केस आई थे दूसरी वेव आई फिर सितंबर में फिर तीसरी वेव आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आए थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर जहां छे हजार केस आई तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया कोलाप्स कर गया दिल्ली में साड़े आठ हजार केस आई पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कोलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तैयारियां शुरू कर दी आज पच्चिस हजार केस आएं अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुंच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा पनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कोलाप्स किया है लेकिन आज हमारा health system बहुत जादा पनाव में है किसी भी health system के अपनी सीमाई होती है अंगिनद patients तो कोई भी system नहीं ले सकता ना किसी भी system के अपनी सीमाई है पिछले पांच साल में आपकी सरकार ने दिल्ली में बहुत बड़े स्तर पे स्वास्त के क्षित्र में काम किया है खूब नए hospital खोले हैं महला क्लिनिक पॉली क्लिनिक बनाए है बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास्त के क्षित्र में काम हुआ है यही कारने कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का system चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंट कुछ कठोर के दम नहीं उठाए गए तो यह system कलाप्स कर सकता है और अगर health system कलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे हम इने बताया कि कल एक अस्पताल में अक्सिजन बिल्कुल खतम हो गई थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियोज देखे हैं तस्वीरे देखे हैं आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां कॉरिडोर में पेशेंस पड़े हुए हैं सडकों के उपर लोग दम तोड रहे हैं अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है वैसा नहीं होने लिया आज सुबह ग्यारा बजे मेरी और एल जी साहब की मीटिंग होई और इन सारे पहलों के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचीत हुई और उस बाचीत के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली का हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी लॉक्डाउन नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी त्रासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते जहां कॉरिडूर के अंदर पेशेंस पढ़े हैं सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं को सुबह पांच बजे तक छे दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी खाने पीने की मेडिकल व्यवस्थाओं की वो जारी रहेंगी यह शादियों का सीजन है लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते तो लोगों की शादियां संपन हो लेकिन केवल पचास लोगों के गैदरिंग के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डीटेल्ड ओर्डर जारी हो जाएगा कि कौन-कौन सी चीजे जारी रहेंगी और कौन सी चीजों पर पाबंदी रहेंगी मैंने और LG साहब कि हम दोनों ने निरने तब लिया है जब हमारे पास कोई उपाय नहीं बचा था हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि लोगडाउन के दौरान किस तरह से लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं लोगों की कमाई खतम हो जाती है और खास कर सबसे गरीब तबके के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है जो दिहारी करके रोज कमाते हैं उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लोगडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे उनसे मैं खास तोर से हाथ जोड़ के अपील करना चाता हूँ यह छोटा सा लोगडाउन है छे दिन का दिली छोड़ के मत जाईएगा आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा इतना पैसा खराब हो जाएगा इतनी उर्जा खराब होती है दिली में रहिए मुझे उम्मीद है कि यह छोटा लोगडाउन हो और छोटा ही रहेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद बढ़ाने की जरूरत ना पड़े आप दिली में रहिए यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे तो जल्दी इस मुझे सिबस से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी मैं हूना मुझे पर भुरूसा रखिए मेरी दिली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निर्ने हमने बहुत मुझे से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरूद किया है मेरा ये मानना है कि lockdown से करोना खتم नहीं होता lockdown से करोना की speed कम हो जाती है मेरा हमेशा ये मानना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्त्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो lockdown लगाना जरूरी हो जाता है ताकि patients का number कम हो जाए ताकि health system को और दुरुस्त किया जा सके ये जो 6 दिन का lockdown हम लगा रहे हैं ये जो 6 दिन हम ले रहे हैं आप से इन 6 दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में beds की विवस्ता करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगतार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें उनसे oxygen की विवस्ता करेंगे दवाईयों की विवस्ता करेंगे इस lockdown के समय को हम इन सब चीज़ों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि lockdown का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उमीर है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे नमश्कार